Hello friends, this is Sarbpreet Kaur and you are welcome to Sarab Motives. Today we will talk about how to be free from expectations. Expectation से फ्री कैसे रहें? एक फ्रेंड ने ही मेरे से क्वेश्चन पूछा था, तो इस वीडियो के मैं दो पार्ट्स क्रिएट करने वाली हूँ। फर्स्ट में हम बात करेंगे दो तरह की expectations, एक छोटी और एक बहुत बड़ी। फर्स्टली जो छोटी-छोटी expectations हैं, जैसे कि अगर मैं इस टाइम पे वीडियो बना रही हूँ तो मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि मेरी फैमिली बाहर शोर ना मचाए। क्या ये गलत है? नहीं। और अगर मेरी सिस्टर किचन में जा रही है, मैं उसको बोल रही हूँ एक गिलास पानी ला देना, तो क्या ये गलत एक्सपेक्ट करना है कि वो मेरे को पानी ला के दे दे? तो ये जो छोटी-छोटी expectations हैं ये ज़ीरो नहीं हो सकती। अगर आप सोच रहे हो कि आप इतना भी एक्सपेक्ट ना करो तो ये नॉट पॉसिबल नहीं है, ये ह्यूमन नेचर है। अगर आप उस पोजीशन पे हो तो सामने वाला भी आपसे थोड़ा बहुत एक्सपेक्ट करता है कि आप उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करो। अगर कोई पर्सन आपके पास आया है कि अच्छा मेरे को ये हेल्प चाहिए, तो वो एक्सपेक्ट करता है कि आप शायद उसकी हेल्प करोगे। उसके बाद वो आप पे है कि आप उस चीज़ को कैसे हैंडल करते हो। आप किसी के पास गए हो, आपको कोई प्रॉब्लम है, आप ऑफिस में हो, आपको कोई दिक्कत है, आप अपने सीनियर के पास गए, तो आप एक्सपेक्ट करते हो कि वो आपकी प्रॉब्लम सुनेगा। तो क्या ये एक्सपेक्ट करना गलत है? नहीं। तो ये जो छोटी-छोटी expectations हैं ये ज़ीरो नहीं हो सकती। सेकंड, वो टाइप के expectations जो सच में समझ नहीं आती, जैसे कि आपके दिमाग में कुछ चल रहा है, आपका बजट इस बार कम है, तो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि इस बार आपकी फैमिली खर्चा कम करे। उनको नहीं पता कि इस बार आपका बजट कम है, उनको नहीं पता कि आपकी सैलरी इस बार कम आई है अकाउंट में। तो उसके लिए क्या करना होगा? या तो आप बात कीजिए, कन्वर्स कीजिए, बताइए कि इस बार हमें खर्चा कम करना है। आपका, आपको किसी मैरिज फंक्शन में जाना है और आप बिना बताए अपने फ्रेंड से एक्सपेक्ट कर रहे हो कि वो आपके साथ चले। How is that possible? और अगर वो नहीं चलता तो आप हर्ट हो जाते हो। ये क्या है? आपने उनसे बात की? अगर आप बात नहीं करोगे वो पता कैसे चलेगा कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो? तो जो इस तरह के expectations हैं जहाँ पे आपके दिमाग में क्या चल रहा है या आप क्या सोच रहे हो, जब तक वो सामने वाले को नहीं पता तब तक आपकी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हो सकती। और अगर आप चाहते हो कि आपकी इस तरह की expectations पूरी हो तो उसके दो एक ही तरीका है, बात करना, सामने वाले को बताना, और या फिर इस तरह के expectations को ख़त्म कीजिए, कम कीजिए। आप मत एक्सपेक्ट करिए कि आपका फ्रेंड आपके साथ चले, आप मत एक्सपेक्ट कीजिए कि आपकी फैमिली खर्चा कम करे।
That's it. आप मत एक्सपेक्ट कीजिए दूसरों से कि वो आपके दिमाग में चल रही जो स्पायरल मूवी है जो बार बार चलती रहती है उसको समझें। आप मत एक्सपेक्ट कीजिए कि बिना बताए डॉक्टर आपकी बीमारी समझ आए, ये भी नहीं ना होता। आप बीमार हो, आपको बताना पड़ेगा डॉक्टर को। तो सिमिलरली आपके दिमाग में क्या चल रहा है वो आपको बताना पड़ेगा। तो इस तरह की expectations या तो बताने से पूरी होएंगी या फिर इनको आप ख़त्म कर सकते हो ये सोच के कि सामने वाले को नहीं पता आप सोच क्या रहे हो। अंडरस्टैंड इट. जैसे आपको नहीं पता कि सामने वाला क्या सोच रहा है, जैसे आप बहुत बार कह देते हो मुझे क्या पता था कि तुमने क्या सोचा, मुझे क्या पता था कि आपने क्या एक्सपेक्ट किया। तो सिमिलरली सामने वाले को नहीं पता कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो। सो, उस तरह के expectations को आप कम कर सकते हो और या फिर सॉर्ट आउट कर सकते हो बातचीत करके। एंड नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट के लिए आपको अगली वीडियो देखनी पड़ेगी जो बाकी तरह के expectations हैं। So I will see you in the next video, but keep watching my videos. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। लेकिन अगर, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, please don't forget to subscribe my channel और साथ में बेल आइकन हिट ज़रूर कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और आपको वीडियो सच में पसंद आएगी, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.